हेलो दोस्तों, SHAKTI PHARMA यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं ITBP ASI PHARMACIST PREVIOUS YEAR MCQ। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं ITBP ASI PHARMACIST के previous year MCQ। The most common adverse effect of NSAIDs. तो दोस्तों जो नसेड्स का मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट कौन था है? नसेड्स मीन्स दोस्तों आपको पता ही है, non steroidal anti inflammatory drugs. तो option A liver toxicity, option B addiction, option C haematological disorder and option D gastric upset. तो करेक्ट आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन डी। तो याद रखिएगा नसेड्स का कॉमन साइड इफेक्ट होता है हमारा गैस्ट्रिक अपसेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 32 है, due to long half life a single daily dose of one of these is sufficient. Option A diclofenac, option B ketorolac, option C mefenamic acid and option D piroxicam. Correct answer हो गया हमारा ऑप्शन डी यानी पायरोक्सिकेम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 देखते हैं। Which one of these used in the treatment of gout. तो निम्न में से कौन सी ड्रग गाउट में यूज होती है? Option A allopurinol, option B piroxicam, option C sulfasalazine and option D mefenamic acid. तो करेक्ट आंसर हो गया हमारा, करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन ए यानी एलोप्यूरिनॉल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 34, 34 है Fortwin is common brand name for. तो फोर्टविन एक कॉमन ब्रांड नेम है, इसमें क्या सॉल्ट होता है बताइएगा। Option A pentazocine, option B methadone, option C fentanyl and option D dextropropoxyphen. तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी पेंटाजोसिन। तो दोस्तों याद रखिएगा फोर्टविन एक ब्रांड नेम है जिसमें कि पेंटाजोसिन होता है। पेंटाजोसिन दोस्तों, पेंटाजोसिन का 30 मिलीग्राम में क्या आता है, इंजेक्शन आता है। 30 मिलीग्राम में इंजेक्शन आता है जो कि पेन रिलीविंग मेडिसिन होती है, ठीक है, पेन किलर होता है। कैसा होता है? पेन किलर, ध्यान रखिएगा, पेन किलर के रूप में यूज़ करते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब Question number 35, in alcoholism which one of these drug is used. तो दोस्तों जो लोग अल्कोहलिज्म होते हैं, जो लोग अल्कोहल का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए कौन सी ड्रग यूज़ की जाती है? Option A disulfiram, option B methanol, option C barbituric acid and option D none of the above. तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी डाइसल्फिराम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 36, chlorpromazine is useful in the treatment of. तो क्लोरप्रोमाजीन जो है किसके ट्रीटमेंट में यूजफुल होती है? Option A parkinsonism, option B mental depression, option C schizophrenia and option D none of the above. हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी सीजोफ्रेनिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 37, Stemetil is common brand name for. Stemetil भी एक ब्रांड नेम है, इसमें क्या सॉल्ट होता है बताइएगा जल्दी। तो ऑप्शन ए है ट्राईफ्लूप्रोमाजीन, ऑप्शन बी है परफेनाजीन, ऑप्शन सी है प्रोक्लोरपिराजीन एंड ऑप्शन डी है थायोरी थायोरिडाजीन। तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन सी रहेगा, ऑप्शन सी। तो स्टेमेटिल में क्या होता है? स्टेमेटिल में होता है प्रोक्लोरपिराजीन, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 38, muscle relaxation is secondary effect of. Option A phenothiazines, option B butyrophenones, option C reserpine and option D benzodiazepines. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी बेंजोडाइजेपाइंस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 39 है, in parkinsonism there is deficiency of. Option A dopamine, option B serotonin, option C norepinephrine and option D all of the above. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी डोपामाइन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अब। Question number 40, levodopa is amino acid precursor of. Option A serotonin, option B dopamine, option C norepinephrine and option D all of the above. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी डोपामाइन।
Question number 41, the most potent CNS stimulant among xanthine bases is. Option A है theophylline, option B theobromine, option C caffeine and option D all of the above. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी कैफीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। 42 है हमारा लेप्टाजोल इज स्टिमुलेंट ऑफ, तो option A cerebral cortex, option B spinal cord and option C brain stem and option D all of the above. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी ब्रेन स्टेम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 43, sugar part in the cardiac glycoside is responsible for. Option A cardiac activity, option B water and lipid solubility, option C toxicity and option D none of the above. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा option B water and lipid solubility. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 है toxicity of digitalis is increased due to. Option A entry of calcium ion, option B depletion of potassium ion, option C depletion of sodium ion and option D all of the above. हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी डिप्लेशन ऑफ पोटेशियम आयन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 45 देखते हैं। Question number 45, digoxin is useful in the treatment of. Digoxin है किसके ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती है? Option A tuberculosis, option B congestive heart failure, option C oedema and option D all of the above. तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कंजेस्टिव हार्ट फेलर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं। 46 है हमारा Aldomet is common brand name for. Aldomet brand name है, इसमें क्या सॉल्ट होता है बताइएगा। Option A methyl dopa, option B doxydine, option C paracetamol and option D captopril. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी methyl dopa. Next question number 47 देखते हैं। 47 है हमारा minoxidil is effective in hypertension due to. Option A vasodilator action, option B inhibition of angiotensin converting enzyme, option C है blocked of calcium channel and option D है ब्लॉक्ड ऑफ गैंग्लियन। तो हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यानी vasodilator action. Next question number 48 देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 48 है, amlodipine lowers blood pressure by. जो एम्लोडिपिन होती है ब्लड प्रेशर को लो करती है किसके द्वारा? Option A inhibition of calcium influx, option B inhibition of angiotensin converting enzyme, option C blocking norepinephrine reuptake and option D all of the above. तो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी इनहिबिशन ऑफ कैल्शियम इन्फ्लक्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49 की ओर बढ़ते हैं। 49 है captopril lowers blood pressure by. Option A inhibition of calcium influx, option B inhibition of enzyme peptidyl dipeptidase, option C है relaxation of smooth muscle and D है नन ऑफ द एबव। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा option B inhibition of enzyme peptidyl dipeptidase. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 50, which one of these isomer is effective in arrhythmia? Option A है डी आइसोमर, ऑप्शन बी है I isomer, option C both A and B and option D racemic mixture. तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी D isomer.
Question number fifty one, the optimum pH for pepsin is. तो दोस्तों पेप्सिन का पीएच कितना होता है? ऑप्शन ए देखते हैं 1.5 to 3.5, option B 2.5 to 4.5, option C है 4.0 टू 5.5 एंड डी है 5.0 टू 7.0। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी यानी 2.5 टू 4.5। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The intestinal juice contain enzymes. Option है हमारा trypsin, B chymotrypsin, C enterokinase and D है पेप्टिडेज। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी चाइमोट्रिप्सिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sodium taurocholate helps in the digestion of. Option है हमारे option A peptide, B disaccharide, C fats and D polysaccharides. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी फैट्स। तो दोस्तों sodium taurocholate helps in the digestion of fats. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Which one of these glands has both endocrine and exocrine function? Option देखते हैं। Option A liver, option B pancreas, option C parotid gland and option D thyroid gland. तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यानी पैनक्रियाज। तो जो दोस्तों पैनक्रियाज है हमारा बहुत फंक्शन करती है, एंडोक्राइन एंड एक्सोक्राइन फंक्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Bile is formed in option A liver, B gall bladder, C pancreas और डी ड्यूडेनम। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी लीवर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Liver is a storage site for option A glycogen, option B starch, option C glucose and option D lactose. तो जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी ग्लाइकोजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The proteolytic enzymes of pancreatic juice is, option है हमारे trypsin, B peptidase, C pepsin and D all of the above. तो जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी ट्रिप्सिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of these produce antibodies? Option A pharyngeal tonsils, B laryngopharynx, C oropharynx and D larynx. तो जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी फेरेंगियल टॉन्सिल्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The number of pairs of intercostal muscles are, option A 14, B 10, C 11 and option D 9। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी यानी 11। The number of pairs of intercostal muscles are 11। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The number of respiratory cycles per minute in normal quiet breathing is, option A 10, option B 15, option C 20 and option D 8। तो जो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी 15। दोस्तों आज की क्लास कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो आपको किस सब्जेक्ट से चाहिए प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.